सब्सक्राइब करिए टेकियासर यूटूब चनल को साथ में लगा बेल एकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको मिले मेरे वीडियो के बडेट सबसे पहले देखने के लिए हलो गाइस वेलकम टूटू टेकियासर यूटूब चनल और गैसे सब आप सबी को बताए का यहाँ पर Indian ставal salg के बारे में बताने वालो कौन से कौन से स्मार्टफोन के बारे हाँ आपको यहाँ पर देखना चाइए। सारी चीज़ आचके स्टूडियो में बताने वाला तो इसा पर करता है। यह वीडियो का लाइक टार्गेट रखते हम सिर्फ हजार लाइक का आई खोब कि यहाँ पर अपकर दोगे तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे बढ़े आपको बता दू यहाँ पर मैंने नोट डाउन करके रखा हूँ कौन कौन से डिवाइस आपको यहाँ पर ग्रैप करना चाहिए यहाँ पर अमेज़ान के से उससे पहले मैं आपको बता दू यहाँ पर बैंक सफ़र डिस्कॉंट वगर के भारे में तो यहाँ SBI का काड अगर आपके पास है क्रेडिट काड एस वेलेस डेविट कार तो 10% का आपको यहाँ पर इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा जो के अगें बहुत ही अच्छी बात है साथ में कैश बैक और वगर आपको एडिशनल देखने को मिलेगा वो आप आप और वहाँ पर पढ़ सकते हो साथ मगर स्मार्टफोन की बात करें तो सबसे पहले स्मार्टफोन की बात करते तो वह है वन प्लस सिक्स आप सभी को पता होगा बहुत ही बड़िया यहाँ पर फ्लैक्शिप किलर स्मार्टफोन है इसकी जो ओरीजिनल प्राइज है बेस पर मनी डिवाइस है हाँ मुझे पता है वन प्लस सिक्स टी आने वाला है वो बात अलग है वहाँ पर आपको सिर्फ इन डिस्प्लै फिंगर्प्रिंट स्कैनर मिलेगा और वाटर ड्रॉप नौज मिलेगी ज्यादा कुछ चेंज़ नहीं है बट तीस हजार में यह भी कोई 3GB 32GB की वह 10,000 रुपए थी वट सेल में आपको 9,000 का मिल रहा है और 10% का अगर आप SBA18 से लेते हो लगबग आपको 8,000 रुपए में देखने को मिलेगा और एक चीज़ में आपको बुलना चाहूंगा अगर आप 10,000 के नीचे के प्राइस पॉइंट की कैमरे वाला फोन च है बट अगर आपकी हाइस प्रारिटी से कैमरा सेलफी कैमरा हो या बैक कैमरा हो दोनों ही कैमरा कमाल का है तो अगर आपको यह 8,000 में डील मिल रहे हैं SBAI के कार्ड मिला के तो डेफिनेटली अगर आपको कैमरा फोन चीज़ तो आफ रेडमी वाई टू के लिए भी जा सक तो 10% और आफ देखने को मिल जाएगा तो यह भी कोई बुरी डेल नहीं है आपको किरीन का 970 देखने को मिलता है बटरी लाइफ अच्छी है ताइप सी का पोर्ट है सारी चीज़ अच्छी है सिर्फ थोड़ा पहुत कैमरे में आपको कंप्रमाइस करना पड़ेगा यह प मॉडल आपको अभी 13,000 की प्राइस पॉंट पर मिलेगा डेफिनेटली जिन लोगों अगर स्टोरेज जादा चीए तो आप यह भी यहां पर कंसिर्ट कर सकते हो बाग्या अगर आपको स्टोरेज से मतलब नहीं है तो रियलमी टू प्रो तो अपनी चेके पर है बाग्या अगर आपको 128 चीपेस फोन चीए 128 GB स्टोरेज के साथ में तो रियलमी वन भी हीलियो पी 60 वगरा है बैटरी लाइप भी बढ़िया है बहुत एक्सिलेंट डिवाइस है यहां पर भी आप देख सकते हो और कैश आप यहां पर SBI के कार्ट से अगर आप थोड़े बहुत यह आपर ले लेते हो तो और चीप में आपको 128 GB लाइफ देखने को मिलेगा नेक्स्ट फोन की बात करें तो यह हुआवे का नुवा त्री आई इसके बहुत अच्छा खासा डिस्कॉंड मिल रहा है 17,990 रुपे में आपको बेस्ट देखने को मिलेगा बिल कॉलिटी और बिल कॉलिटी मिलेगी बहुत ही प्रीमियम लगता है ऐसा लगता ही नहीं बहुत ही बढ़िया है तो और कैमरा भी बहुत ही बढ़िया है तो ओनर का नुवावे का नुवा त्री आई भी एक्सिलेंट डिवाइस है जब लाउंच हुआ था 22,000 में जब थोड़ा एक्स और मार लेते हो तो अच्छी खासी आपको यहां पर पैकेज देखने को मिलेगा तो अगेन बोलूँगा अगर आपको डिजाइन आपकी हाइस प्रालिटीज में से है तो डेफिनेटल आप चेक आउट कर सकते हो नेक्स स्मार्टफोन की बात करें तो है शौमी मी एटू द सबसे बेस्ट कैमरा परफॉर्मेंस आपको दे देगा यहां पर और सबसे अच्छी बात यह है इसकी प्राइस पॉइंट यह थी वो सतरह हजार रुपय थी डायरेक्ली आपको दो हजार का फ्लैट डिस्कॉन मिल रहा है मतलब पंदरह हजार में मी एटू आप पर्चेस कर वाला स्मार्टफोन चीह है तो मी एटू बहुत ही गजब का फोन है इस्पेशली इन टम्स आफ कैमरा परफॉर्मस तो पंदरह हजार में मेरे हिसाफ से यह भी अच्छी डिले आप इसे प्राइटिव के हिसाफ से चेक आउट कर सकते हो नेक्स स्मार्टफोन है वीवो का वी नाइन प्रो यहाँ पर यह रिसेंटली लॉंच हो है 17,990 रुपय में आपको देखने को मिल रहा है स्नाप ड्रैकन का 660 मिलता है 6GB की रैम मिल जाती है तो अगर आप वीवो के बहुत बड़े फैन हो तभी मैं आपको रेकमेंड करूँआ अगर आप वीवो के फैन नहीं हो तो आप यहां पर यहां पर यहां पर वीवो ऐसा ब्रैंड पसंद है वीवो की सर्विस पसंद है तो 660 6GB रैम के साथ में वीवो 18000 में डेफिनेटली यह भी एक अच्छा उप्शन है आप आप लोगों के लिए हो सकता है तो यह इतनी डील जितना मैंने आपको बताया है इसमें साब चेक आउट करो वेल्यू फॉर मनी डिवाइस है भाई यह अब मैं आपको बताता है कौन कौन से यहां पर बचके रहना चाहिए सबसे पहले तो सैमसंग के जितने भी मिड्रेंट सेग्मेंट के स्मार्टफोन है चाहिए वो ओन नेक्स हो गया यह जितने भी ओन वाले है और जो भी फोन है उन लोगों से बचके रहना भाई बिल्कुल भी वर्त नहीं है डिस्काउंड में यार फर्स नहीं जाना उन लोगों से बचके रहना मोटरोला का मोटो जी सिक्स हो गया यह जी फाई एस प्लस देड़ दो साल पुराना फोन वो भी आपको दस बार हजार में मिल रहे है गलती से भी मत लेना इतना मॉडल कुछ खास नहीं है शुरू आपको डिस्काउंड जाए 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 दिखा के बेचने की कोशिश करी आ रहे है तो मोटरोला के सैमसंग के भी छोड़ देना इन फोकस वगरा के भी जितने फोन है वो भी लेने के आप लोगों को जरूरत नहीं है साथ में और भी यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे फोन से जो कर品 बिलकुल भी वर्त नहीं है तो मैं सोचा के आप लोगों को बता कर भी यहाँ पर मतलब नहीं है और भी ऐसे बहुत सारे फोन से या रहेके का नाम लोगा तो बहुत बड़ी वीडियो बना जाएगी पर कि आप समझदार हो आप लोगों को पता लग गया रहेगा कि कौन सा फोन लेना है कौन से फोन से बच के रहेना है जाएगोव कि मेरी तरफ साब को यहाँ पर यह एमेजान की वीडियो पसंद आई होगी और आप मुझे नीचे कमेट सेक्शन में बताना के भाई ये सारे फोन जितने भी मने बताया हूँ आपको सबसे बढ़िया डिल कौन से लगती? मुझे बताना नीचे कमेट से है और आप कौन से डिल को करेख करने वालो? वह भी बताना नीचे मुझे कमेट से है जो बच्छाए होप के मेरी तरफ साब को वीडियो पसंद आई होगी और कईसे अगर आपको वडियो पसंदा है लाइक शेयर स्क्राइब करना मत बुलना मिलता है उपसे से क्लिक इसी फीडियो में चल तक के लिए थैंक यू